कि है कि हलो स्टुडेंट्स आज हम डिसक्स करने वाले हैं एक बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक नंबर ऑफ डिलेशन्स अगर आप कॉंपेशन्स की जारी करते हैं या बोर्स पेपर के लिए आपका एकजांस आने वाले हैं और जहांसे वीडियो को देखिए और इसकी डिट एक कितने नंबर अफ एलिबेंट थे एं एंड में बी वान टो थ्री फोर और नंबर ऑफ रिलेशन्स इसमें होती हैं स्टुडेंट्स तू रेस तुदी पावर एन स्क्वाइर आपको डालेक्ट इसको यूज़ करना होगा नंबर ऑफ रिफ्लेक्सिव रिलेशन्स नंब then number of symmetric relations number of symmetric relations is 2 raise to the power n square plus n by 2 then number of reflexive n symmetric means reflexive b ho or symmetric b ho यह हम पांट करना है students maximum number of this is 2 raise to the power n square minus n by 2 students number of transitive relation के लिए as it is ऐसा कोई simple formula नहीं है तो आप इसको ऐसे याद कर लेजिए कि अगर number of element 1 हूं तो symmetric relation 2 होंगी number of relations 13 होंगी अगर number of elements 2 हूए तो और 171 होंगी अगर number of elements 3 हूए तो कोई general formula हमारे पास ट्रांस्क्रिप का नहीं है अब number of equivalence relation यह हमेशा से concern का issue रहता है कि number of equivalence relation कैसे निकल नहीं है उसके लिए students हमारे पास एक procedure है जिसको हम कहते हैं कि बेल्ट्री क्या होता है देखते हैं कि students elements in a एक बार वन ले लेते हैं एक बार students तू ले ले लेते हैं एक बार थ्री एक बार फोर एंड तो ओन यह ट्री कितना भी लेंदी हो सकता है हमें पास एक आइडिया चाहिए हम मालुम करते हैं number of equivalence relation students जहांते समझेगा अगर एक element होगा तो एक ही equivalence relation बनेगी अब हम आ गए number of element 2 पर अगर दो element से तब क्या करना है उपर वाली रो जिस्ट element पर खतम होगी वहीं से next रो को शुरू करना है अब पहली रो में तो एक ही element है यह शुरू भी इसी से है खतम भी इसी से है तो पहली वाली रो का end हुआ one पर तो second वाली स्टार्ट होगी one पर उसके बाद one plus one two अगर दो element होंगे तो number of equivalence दो होगी अब यह वाली रो number of elements in way number of equivalence five बनेगी now यह वाली रो खतम हुई five पर तो यह वाली रो शुरू होगी five पर five plus two seven seven plus three ten ten plus five fifteen तो इस बार number of equivalence relations कितनी हुई तो पीन हुई and so on इस तरीके से इस प्रीकी हैल्प से हम कितने भी number of elements के लिए number of equivalence relations find out कर सकते हैं यह टॉपिक बहुत important है completion point उपक्ति से बोर्स में भी इस पे बिल्कुल डारेक्ट अब्जेक्टिव कोशन आ सकता है आपको यह बहुत जंसों देखना चाहिए स्टुडेंट हमेशा ही एक बार जरूस होसते हैं कि सर यह formula कहां से आई यह formula generate कैसे हुए इनके derivations क्या है उनके लिए हम एक separate video बनाएंगे यह video लेंदी हो जाएगा I hope यह video आपके बहुत कामका है all the best thank you